तो आज हम लोग पढ़ेंगे Entomology. फर्स्ट इसका पार्ट है इंट्रोडक्शन ऑफ Entomology, ठीक है। मीन्स आज एक बेसिक क्लास है कि Entomology क्या है, इसके फीचर्स क्या है, ठीक है, इसमें किस किस स्टडी की जाती है, क्या क्या हमें पढ़ना है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट Entomology वर्ड होता क्या है, किससे मिलके बना हुआ है? Entomology. तो Entomology वर्ड लिया गया है ग्रीक से, ग्रीक लैंग्वेज से, ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है Entomology, ठीक है ना। आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा लॉजी और कल्चर। जहां भी पीछे लॉजी आ जाए वो वर्ड क्या होगा, ग्रीक होगा। जैसे कि Pathology, Entomology, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी, ये वर्ड क्या होंगे, ये ग्रीक होंगे, ठीक है। और कल्चर ये होंगे लैटिन वर्ड। मीन्स जितने भी सारे कल्चर हैं, Agriculture, सेरीकल्चर, Horticulture, ये सब क्या है, लैटिन वर्ड है। तो ये ट्रिक आपको याद रखनी है कि जितने भी कल्चर वर्ड हैं जिनके पीछे कल्चर आता है वो लैटिन होंगे, और जिनके पीछे लॉजी आता है वो होंगे ग्रीक वर्ड, ठीक है। अब Entomology दो शब्दों से मिलकर बना है, लिखा हुआ है स्लाइड में, फिर भी लिख देते हैं एंटोमोन एंड लोगस। ओके, अब एंटोमोन का मतलब क्या होता है? एंटोमोन का मतलब होता है इंसेक्ट। एंटोमोन का मतलब होता है इंसेक्ट, और लोगस का मतलब होता है स्टडी। मींस जहां इंसेक्ट की स्टडी की जाए। अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो entomology is a branch of zoology and dealing with the scientific study of insect. मित्र, जहां इंसेक्ट की साइंटिफिक स्टडी की जाती है उस विज्ञान को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं Entomology, ठीक है। जहां पे इंसेक्ट की साइंटिफिक स्टडी की जाती है, ठीक है, वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है, उस ब्रांच को हम क्या बोलते हैं, Entomology. अब मैंने बोला कि एंटोमोन का मतलब होता है इंसेक्ट। अब जो इसकी बेसिक है वो बेसिक है इंसेक्ट। होता क्या है इंसेक्ट, वो हम देख लेते हैं। ये तो समझ में आ गया, ये ग्रीक भाषा का वर्ड है, दो शब्दों से मिलकर बना होता है, एंटोमोन और लोगस। एंटोमोन का मतलब होता है इंसेक्ट। अब इंसेक्ट क्या होता है, अब इंसेक्ट हम देखेंगे कि व्हाट इज इंसेक्ट, हम किसे कहेंगे इंसेक्ट। इतने सारे दुनिया में जीव जंतु हैं, कीट हुए हैं, सब, हम इंसेक्ट किसे कहेंगे? तो insect is a number, insect only is a number, number one two three according to me. ये बुक में कहीं नहीं लिखा है कि इंसेक्ट एक नंबर है, क्योंकि इंसेक्ट एक नंबर हो ही नहीं सकता, ठीक है। पर फिर भी हम बोलेंगे insect is a number. Number कैसे? वन का मतलब यहां हुआ वन पेयर ऑफ एंटीनी, Then टू का मतलब यहां हुआ two pair of wings. Then three का मतलब यहां हुआ three pair of legs. Pair मतलब क्या होता है? जोड़ा। जोड़ा मतलब दो, पेयर मींस टू, एक जोड़ी। जैसे हम बाजार से कोई एक जोड़ी जूते लेके आते हैं, कितने जूते आते हैं उसमें? दो जूते आते हैं, ठीक है ना। वैसे ही पेयर का मतलब हो गया यहाँ पे दो। वन पेयर ऑफ एंटीनी मतलब एक जोड़ी antenna, two pair of wings दो जोड़ी पंख, थ्री पेयर ऑफ लेग्स तीन जोड़ी पांव। पेयर मतलब दो हो गया, तो एक जोड़ी एंटीना हो गया मतलब दो एंटीना हो गए। टू पेयर मीन्स चार पंख हो गए, फोर विंग्स हो गए। Then three pair means six legs हो गए। ये इसका मेन कैरेक्टर है, three pair of legs means six legs इसका एक मेन कैरेक्टर है इंसेक्ट का। तो हम इन तीनों चीजों को मिलाकर कह सकते हैं कि हम इंसेक्ट कहते हैं कि जिसमें तीन चीज प्रेजेंट हो, उसके फीचर जिसमें हो, तो ये हम क्या बोलेंगे? इंसेक्ट बोलेंगे, ठीक है। अब हमने देख लिया कि इंसेक्ट किसे कहते हैं। तो कोई भी आपसे पूछे कि ये जो करेक्टर हैं वो किसमें प्रेजेंट होते हैं, यदि किसी जीव में ये प्रेजेंट होते हैं तो उसे हम इंसेक्ट कहेंगे, ठीक है। और मेन फीचर क्या है इसका? Three pair of legs, hexapoda, hexa means six, poda means legs, ठीक है। अब फादर की बात करें तो कुछ है तो उसके जनक तो होंगे ही, फादर तो होंगे ही। तो Entomology के फादर हैं विलियम किर्बी, लिखा हुआ भी है, मैं फिर भी लिख रहा हूं यहां पे, विलियम किर्बी, ठीक है, father of entomology, father of entomology. तो फादर ऑफ Entomology कौन है? विलियम किर्बी साहब, ठीक है। तो ये भी एक मेन पॉइंट हो गया कि फादर ऑफ Entomology है विलियम किर्बी, ठीक है। और फादर ऑफ Agriculture Entomology, देखो Entomology अलग है और Agriculture आगे लगा है, तो उसका मतलब क्या हुआ कि जितनी भी Agriculture में लगने वाले जितने इंसेक्ट हैं जो कि क्रॉप्स पे लगते हैं, जो कि स्टोर में लगते हैं, स्टोर में जहां हम चीजें स्टोर करते हैं, वीट का स्टोर करते हैं, सोयाबीन का स्टोर, जो भी सीरियल पल्सेस उनका स्टोर करते हैं, वहां लगने वाले इंसेक्ट और क्रॉप में लगने वाले इंसेक्ट, अगर हम इसके बेस पे स्टडी करेंगे तो हम उसे बोलेंगे Agriculture Entomology, कृषि कीट विज्ञान, ठीक है। लिखा हुआ it is study of insect which is directly related to crops and store commodities. जितने भी स्टोर में कमोडिटीज हैं जहां इंसेक्ट लगते हैं और क्रॉप्स में जितने इंसेक्ट लगते हैं उनकी यदि हम स्टडी करेंगे तो उसे हम बोलेंगे, उस साइंस को हम बोलेंगे Agriculture Entomology, कृषि कीट विज्ञान, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब एक और लिखा हुआ है father of agriculture entomology, father of agriculture entomology, तो ये है इम्स साहब, Imms, I double M S, Imms, A D Imms, ठीक है, इनका क्या योगदान है? इनका Entomology में बहुत बड़ा योगदान है। इनने 1961 में 29 ऑर्डर दिए थे, 29 ऑर्डर दिए थे, ठीक है, जो कि सर्वमान्य है, जो सब मानते हैं। और इनकी जो थ्योरी है ये पास हो गई थी, पास हो गई थी मतलब इसके बेस पे ही इंसेक्ट के, अ, जो ऑर्डर है उनका क्लासिफिकेशन किया गया है, इंसेक्ट का क्लासिफिकेशन किया गया है, ठीक है। तो फादर ऑफ Agriculture Entomology क्या है, इंस, इनका योगदान क्या है कि इनने इंसेक्ट का क्लासिफिकेशन दिया है जिसमें कि 29 ऑर्डर है, ठीक है। और इसमें लिखा हुआ है कि insect belong to the phylum Arthropoda और किंगडम एनिमिलिया, ठीक है। सबको पता है किंगडम भी होता है, फाइलम भी होता है, ऑर्डर भी होता है, क्लास भी होता है, ठीक है ना। जैसे एक साम्राज्य है इनका, जैसे माहिष्मती साम्राज्य है, ऐसे इंसेक्ट का एक साम्राज्य है, उसे नाम दिया गया है एनिमिलिया, ठीक है ना, क्योंकि insect is a small animal, insect is a small animal, तो इनका साम्राज्य भी क्या होगा, एनिमिलिया होगा, ठीक है, क्योंकि एक स्मॉल एनिमल है, एक छोटा सा जंतु है, ठीक है। Insect is a small animal. ये तो सिर्फ याद रखने के लिए है कि इंसेक्ट इज अ नंबर, क्योंकि उसमें जो कैरेक्टर होते हैं इससे वेरीफाई होता है कि ये इंसेक्ट है, हम इसे इंसेक्ट कह सकते हैं, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया आपको Agriculture Entomology क्या है, Entomology क्या है, पापा कौन है और इसका क्लासिफिकेशन किसने दिया, किंगडम इसका क्या है और इसका फाइलम क्या है, आर्थ्रोपोडा। किंगडम कभी चेंज नहीं होगा, किंगडम एक ही होगा क्योंकि सारे इंसेक्ट एनिमिलिया में आते हैं, और फाइलम भी चेंज नहीं होगा, फाइलम आर्थ्रोपोडा जिसमें कि सारे इंसेक्ट आते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे, कुछ तो रीजन रहा होगा कि इस दुनिया में, इस पृथ्वी पर इतने सारे इंसेक्ट हैं, ठीक है ना, हमारी संख्या गिन सकते हैं, ठीक है ना। मोदी जी बोलते हैं हमारे यहाँ भारत में 133 करोड़, सवा सौ करोड़, ये नारा देते हैं, पर किसी ने कुछ बोला कभी कि इंसेक्ट इतने करोड़ हैं, इतने मिलियन हैं, इतने ट्रिलियन हैं? नहीं। हम हमारी पॉपुलेशन गिन सकते हैं मगर इंसेक्ट की पॉपुलेशन को हम नहीं गिन सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये एक तरह से अनकाउंटेबल है, काउंटेबल नहीं है। क्यों? मिलियंस, ट्रिलियंस, तो कुछ तो फैक्टर रहे होंगे, कुछ तो रीजन रहे होंगे जिससे कि ये सिद्ध होता है कि इनकी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा इंक्रीज क्यों है। इनमें कौन-कौन से ऐसे फीचर होते हैं, कौन-कौन से करेक्टर होते हैं जो इसको आसानी से सर्वाइव कर सकते हैं। तो ऐसे हम फैक्टर देखेंगे और इस टॉपिक का नाम है फैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर अबंडेंस, मतलब इंसेक्ट की प्रचुर मात्रा इस पृथ्वी पे, इस दुनिया में क्यों है, इसके क्या-क्या रीजन हैं, ठीक है। तो इसके जो फैक्टर हैं हम एक-एक करके देखेंगे। 7 से 8 फैक्टर हैं, तो 7 से 8 फैक्टर इसको ये बनाते हैं कि इसको आसानी से सर्वाइव कर लेते हैं, ये पृथ्वी पर आसानी से सर्वाइव कर लेते हैं। वो जब सर्वाइव कर लेते हैं तो उसकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है। जैसे कि कोरोना वायरस, कोरोना वायरस को सुटेबल एनवायरनमेंट मिल गया, फेवरेबल कंडीशन मिल गई, तो उसने कितने लोगों को इन्फेक्टेड कर दिया, ठीक है ना, उसने अपनी पॉपुलेशन, अपनी माइसीलियम कितने ज़्यादा ग्रोथ कर ली, ठीक है। तो ऐसे ही इंसेक्ट का है, तो हम इंसेक्ट के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो कौन-कौन से फैक्टर हैं? सबसे पहला फैक्टर है एक्सोस्केलेटन, इंटेगुमेंट, बॉडी वॉल, ठीक है। अब बॉडी वॉल का इंसेक्ट में क्या रोल है, ठीक है। अब बॉडी वॉल है जो काइटिन की बनी होती है इंसेक्ट में, किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है, और ये बहुत हार्ड लेयर होती है। अब हार्ड लेयर होती है, ये लिखा हुआ है this is light and weight and gives strength, ठीक है। ये मजबूती देती है इंसेक्ट को, मजबूती देती है, फ्लेक्सिबिलिटी होती है, ठीक है ना। क्या होता है? फ्लेक्सिबिलिटी होती है, ठीक है। और सबसे बड़ा इसका फीचर है ये इंसेक्ट को प्रोटेक्ट करती है, प्रोटेक्शन का काम करती है, क्योंकि बाहरी आवरण आपका मजबूत है तो आपके जितने भी इंटरनल ऑर्गन हैं, जो आपके इंटरनल बॉडी है, वो सेफ रहती है। क्यों रहती है? क्योंकि एक प्रोटेक्शन का काम करती है। और पहले ही हमने बोला है कि एक हार्ड लेयर है, स्ट्रेंथ है, ठीक है, और फ्लेक्सिबिलिटी है, रिजिडिटी है, ओके। और इसका वर्क क्या है? और भी इसके काम है एक्सोस्केलेटन के, बॉडी वॉल के, इंटेगुमेंट के, ठीक है ना। ये एक ही नाम है, एक्सोस्केलेटन, बॉडी वॉल, इंटेगुमेंट, ठीक है। वाटर लॉस को सपोज हमने फार्म पे मल्चिंग करी, वहां पे पॉलीथीन सीट बिछा दी, तो क्या होगा कि नीचे का जो पानी है, सोइल का जो वाटर है, वो ऊपर नहीं जाएगा, मतलब वाटर लॉस नहीं होगा। तो ये बॉडी वॉल भी इस तरह काम करती है कि इसमें वाटर लॉस नहीं होता है, ठीक है। और क्या करती है, जितनी भी इंजरीज हैं, ठीक है, जितनी भी इंजरीज होती हैं, मैकेनिकल इंजरीज होती हैं, उनको कवर करती है। और सबसे बड़ी बात, ये शेप और साइज डिसाइड करती है। स्ट्रक्चर जो है इंसेक्ट का, शेप और साइज के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? वो होता है एक्सोस्केलेटन, ठीक है। और जितने भी बॉडी पे अपेंडेजेस हैं, ठीक है, एब्डोमेन अपेंडेजेस हैं, ठीक है, विंग्स हैं, लेग्स हैं, ठीक है, ये सबको प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बॉडी वॉल का काम हो गया, ठीक है। और नेचुरल एनिमी से, इन्वायरमेंट से भी ये इंसेक्ट को बचाती है, क्योंकि हार्ड लेयर होती है, इतना जल्दी इंपैक्ट पड़ता नहीं है, ठीक है। कोई भी नेचुरल एनिमी इस पर अटैक करता है तो इसकी हार्ड लेयर सबसे पहले एक ढाल की तरह काम करती है। ये आपने देखा कि ये भाई साहब खड़े, इनके हाथ में एक तलवार है, ठीक है, मतलब ये एक सैनिक की तरह काम करते हैं, ठीक है, एक सोल्जर की तरह काम करती है। तो ये एक रीजन है कि ये आसानी से सर्वाइव कर लेते हैं, ठीक है। Second, small size. Small size, human की हाइट तो देखी हो अपनी पाँच छः फीट, सात फीट, सात फीट ज़्यादा हो जाती है। नॉर्मल जो एवरेज हाइट है वो छः फीट है, ठीक है। इंसेक्ट की यहाँ पे बात की जाए तो इंसेक्ट का साइज होता है स्मॉल साइज का, इत्तू सा, जिसे बोलते हैं इत्तू सा, ठीक है ना। मीन्स कुछ कुछ इंसेक्ट तो इतने छोटे होते हैं कि हम उनसे नंगी आंखों से देख नहीं सकते हैं, जैसे कि वाइट फ्लाई। वाइट फ्लाई का एग्जाम्पल यहाँ लेंगे हम लोग कि वाइट फ्लाई यदि आप देखने के लिए जाओगे, आप उसको यदि गौर से नहीं देखोगे तो आपको दिखेगा नहीं। अब इसका फायदा क्या है, स्मॉल साइज का फायदा क्या है इनको? फायदा यह है ये आसानी से भी अपने नेचुरल एनिमी से छिप सकते हैं, कहीं भी, घरों में और किचन में, कहीं भी, हॉल में, कहीं भी छुप सकते हैं। क्यों? इनका साइज स्मॉल होता है, इनको वैसे देख नहीं सकते। जैसे मैंने वाइट फ्लाई की बात की आपको, ठीक है ना। वाइट फ्लाई का साइज बहुत छोटा होता है, एम एम में साइज होता है इनका, ठीक है, तो ये आसानी से छिप जाते हैं, ठीक है ना, आसानी से कहीं भी रन करके कहीं भी अपना शेल्टर, कहीं भी अपना फूड ले सकते हैं ये लोग, ठीक है। तो इनका साइज स्मॉल है, ठीक है, लेस रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इनको नहीं चाहिए कि एक बड़ा सा कमरा चाहिए हमारी तरह, छः फीट का एक बेड चाहिए कि नहीं हम इसी पे सोएंगे, हम इसी पे रहेंगे, हमें इतना स्पेस चाहिए। इनको स्पेस कम चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि ये स्मॉल साइज के होते हैं। आपने हाउस फ्लाई भी देखा होगा, ठीक है, इसका साइज क्या होता है? स्मॉल साइज होता है। हाउस फ्लाई भी देखा होगा, ठीक है ना, और मॉस्किटो देखा होगा। इनका साइज क्या है? छोटा छोटा साइज है, ठीक है ना। कुछ इंसेक्ट है जो बड़ा साइज होता है, उनके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। कुछ इंसेक्ट के एडल्ट जिनका साइज बड़ा होता है, ठीक है, तो ये भी एक रीजन हो गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं क्विकर स्पेशियन, तो वही सेम है, smaller size, integument, short life cycle. अब बात करते हैं फंक्शनल विंग्स की। फंक्शनल मैंने जैसे ही बताया था कि इसका एक कैरेक्टर है टू पेयर ऑफ विंग्स, मतलब इसमें चार पंख पाए जाते हैं। अब ये पंख इसको कैसे सर्वाइव करने में हेल्प करते हैं? हमारे पास तो पंख है नहीं, तो हम एक जगह से दूसरी जगह जा नहीं सकते, मगर इंसेक्ट के पास उसके एडल्ट में, ठीक है ना, इंसेक्ट की कौन सी स्टेज में? एडल्ट में पंख होते हैं। किसमें होते हैं? एडल्ट में। इंसेक्ट की चार स्टेज होती है मेनली, एक लार्वा, प्यूपा एंड एडल्ट। तो ये जवानी में इनके पंख आते हैं और एडल्ट इंसेक्ट में क्या होते हैं? पंख होते हैं, जिससे कि वो आसानी से मूवमेंट कर जाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान, one place to another place movement करते हैं, ठीक है। और क्या है बेनिफिट इसका कि ये अपने नेचुरल एनिमी से यानी कि हमसे भी प्रोटेक्शन लेते हैं पंखों के द्वारा। आपने देखा होगा कहीं भी आप जैसे किसी बटरफ्लाई को कैच करने गए, किसी मॉस्किटो कैच करने गए, तो अपना पंख का यूज करती है और वो फ्लाइट कर जाती है, ठीक है। तो ये भी एक रीज़न है कि उनसे नेचुरल एनिमी से बचती है, और ये भी एक रीज़न है कि उनकी जो पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है क्योंकि वो अपने आप को प्रोटेक्शन करते हैं, ठीक है। और, और किस काम में? सर्च ऑफ फूड, ठीक है, शेल्टर एंड, एंड टू और फाइट ए मेट, मतलब ये फूड को ढूंढने के लिए, आश्रय ढूंढने के लिए, ठीक है, और एक प्रोटेक्शन। अब इसमें एग्जांपल दिया है locust and butterfly is very common, ठीक है। तो ये हो गया एक रीजन विंग्स वाला, ठीक है। जैसे विंग्स का एक और आप एक देखते हैं, जैसे लोकस्ट की बात की, ठीक है। पिछली बार आपने देखा होगा कि राजस्थान से जो लोकस्ट आए थे, और इस बार भी टिड्डी दल आने का अनुमान लगाया जा रहा है, जो कि पाकिस्तान से होकर राजस्थान बाउंड्री से होकर एमपी में, एमपी में भी आता है, एंट्री करता है, ठीक है। तो ये कहाँ से आते हैं? इनके पास डेवलप्ड विंग्स होते हैं, ठीक है ना। तो डेवलप्ड विंग्स, फंक्शनल विंग्स होते हैं, जिससे कि ये आसानी से माइग्रेशन करते हैं, ठीक है, माइग्रेट होते हैं, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान आसानी से जाते हैं, ठीक है ना। तो उनको हेल्प मिलती। और क्यों जाते हैं ये? इनको मजा नहीं आता जाने के लिए कि नहीं चलो घूम के आते हैं, ऐसा नहीं कि चलो वहां घूम के आते हैं। क्यों जाते हैं? सर्च ऑफ फूड, खाने की तलाश में, शेल्टर, आश्रय की तलाश में, कि आज हमें राजस्थान में नहीं, चलो हम एमपी चलते हैं, वहां आराम से खाना ढूंढेंगे, जहां इनको खाना मिलता है ये वहां जाते हैं। तो विंग्स का ये फायदा हो गया।
कि फूड ढूंढने में, शेल्टर ढूंढने में, ठीक है। तो ये इनकी हेल्प करते हैं। अभी भी टिड्डी दल आने वाला है, तो वो किस लिए आएंगे? वो फूड की तलाश में आएंगे, शेल्टर की तलाश में आएंगे, ठीक है। और हजारों करोड़ों एक साथ आते हैं, हजारों, ठीक है। और इनका इतना फीडिंग कैपेसिटी ज़्यादा होता है कि ये किसी जैसे एक खेत में बैठ जाए इसका, जैसे वन एकड़ में, वहां पे ये इतना स्पीड से फीड करते हैं कि विद इन वन आवर ये पूरे खेत को साफ, एक गलत कदम और पूरी सल्तनत खत्म। तो टिड्डी दल का एक कदम मतलब घंटे भर में आपकी फसल खत्म, ठीक है, क्योंकि इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है तो ये फीड भी उस हिसाब से करते हैं, ठीक है। और जो लोकस्ट हैं ये सोइल में अंडे देते हैं, ये बात भी याद रखना आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट, हेक्सापोड लोकोमोशन, ठीक है। मैंने जैसे ही बताया था कि आपको इंसेक्ट के जो लेग्स होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है, सिक्स लेग होती है, ठीक है ना। इसका मेन कैरेक्टर है हेक्सापोड बोले, hexa means six, poda means leg, ये इनका एक मेन कैरेक्टर है, ठीक है। अभी मेन कैरेक्टर है तो ये किसमें काम आता है, ये लोकोमोशन में, मीन्स वॉकिंग करने में, चलने फिरने में, ठीक है ना। आपने देखा होगा किचन में आप गए होंगे, आपने जैसे लाइट ऑन करी वहां से कॉकरोच रन करके जाता है, ठीक है। अब ये लोकोमोशन कैसे करते हैं वो भी आप देखिए, एक तरह एक ट्राइपॉड की तरह होता है, ठीक है ना। इसके जो इंसेक्ट काम कैसे करते हैं, एक ट्राइपॉड की तरह काम करते हैं, ठीक है ना। मीन्स इसके थ्री लेग्स ही मूवमेंट में होते हैं और थ्री जो लेग्स है वो स्टेबल होते हैं, ठीक है। अब इससे क्या हेल्प मिलती है, इससे हेल्प मिलती है, स्टेबिलिटी मिलती है और थकते भी नहीं है, ठीक है। और उसके भी आसानी से मूवमेंट करते हैं, उनको हेल्प मिलती है ताकि जो थ्री लेग्स हैं वो आराम करते हैं और थ्री लेग्स रन करते हैं, ठीक है ना। फिर थ्री लेग्स आराम करते हैं, फिर थ्री लेग्स रन करते हैं, ठीक है। तो ये आसानी से मूवमेंट के लिए, आसानी से वॉकिंग करने के लिए, दौड़ने के लिए, रनिंग करने के लिए इनकी लेग्स का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। ये प्रोटेक्शन भी करते हैं, कोई आया पकड़ने के लिए और कोई भाग गया। जैसे आपने, मैंने कॉकरोच का एग्जांपल दिया, जैसे आपने किचन की लाइट ऑन करी वैसे ही कॉकरोच ने अपने जो थ्री लेग्स है उससे फास्ट मूवमेंट किया और वो आपके हाथ नहीं आया, ठीक है। तो ये प्रोटेक्शन भी करते हैं, ठीक है। और मैंने पहले ही बताया कि ये इंसेक्ट का एक मेन कैरेक्टर है, ठीक है। हेक्सापोडा इसलिए बोला जाता है कि इसके सिक्स लेग्स होते हैं, ठीक है ना। चलो आगे, कंपाउंड आइज, कंपाउंड आइज होती है इनमें, संयुक्त नेत्र जिसे बोलते हैं, कंपाउंड विजुअल ऑर्गन्स, ठीक है, जिससे ये देखते हैं। अब उस कैसा होता है वो, हेक्सागोनल, इस टाइप से हेक्सागोनल, ओके। और इसको क्या बोलते हैं, ओमेटीडिया बोलते हैं, ओमेटीडिया बोलते हैं, ठीक है ना। सेम वैसी ही आंख होती है, वैसी आईज होती है, कंपाउंड आईज होती है। वन पेयर मीन्स कितनी होती है, टू होती है। मतलब ये कैरेक्टर ये हो गया कि वन पेयर ऑफ एंटीनी हो गया तो वन पेयर ऑफ आईज भी हो गया इसका, ठीक है ना। विजुअल ऑर्गन्स देखने काम आती है, और इसको क्या बोलते हैं, ये सबसे मेन है ओमेटीडिया, ठीक है। अगर एग्जाम में भी आएगा तो आपको ये आएगा, ठीक है। संयुक्त नेत्र को और क्या बोलते हैं, is also known as ommatidia, ठीक है। क्लियर हो गया। चलो, और इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे आगे, ये भी बेसिक क्लास है आपकी, ठीक है।
अब सेंस ऑर्गन्स, सेंस ऑर्गन्स में बहुत सारी चीजें आती हैं। जैसे फर्स्ट हम देख लेते हैं, सेंस, हमने वन पेयर ऑफ एंटीनी की बात की तो इज ए सेंसरी ऑर्गन, ठीक है ना। सेंसरी ऑर्गन मीन्स वो एक तरह से फीलिंग ऑर्गन्स है, ठीक है ना, जो टच, स्मेल को फील करता है, यहां तक कि वो, पूर्वानुमान, फोरकास्टिंग भी करता है, ठीक है ना। तो उसमें क्या हो गया कि सारे इंसेक्ट के एंटीनी आ गए, आई आ गए, माउथ पार्ट्स आ गए जितने भी हैं, हेड आ गया, लेग्स हो गया, तो ये सब सेंसरी ऑर्गन्स, क्लॉज आ गया, ठीक है ना, तो और टिम्पेनम आ गया। ये क्या है, ये टिम्पेनम जो साउंड प्रोडक्शन, और सरसाई आ गया, सरसी आ गया, ठीक है ना, जितने भी एब्डोमेन अपेंडेजेस हैं, ठीक है ना, तो ये सारे रखे गए हैं सेंसरी ऑर्गन्स में, ठीक है ना। और एंटीनी तो सेंसरी ऑर्गन है ही, ठीक है ना, जो कि, जो कि इंसेक्ट किसी फीलिंग, एक तरह के फीलिंग ऑर्गन है ये, किसी चीज़ को टच करने में, उसको स्मेल के लिए, ठीक है ना, और मेटिंग के लिए और रेस्पिरेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। जो एक्वेटिक इंसेक्ट हैं, जो समुद्र में रहते हैं इंसेक्ट, उनको रेस्पिरेशन के लिए भी ये भी रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है ना। एक्वेटिक इंसेक्ट की बात की मैंने, जो समुद्र में जलीय जीव जो होते हैं, जलीय इंसेक्ट जो होते हैं, उनको रेस्पिरेशन में भी हेल्प करते हैं ये, ठीक है ना, और फूड सर्च करने में भी और मैटिंग के लिए भी हेल्प करते हैं, ठीक है ना। तो ये सेंसरी ऑर्गन्स है, तो ये भी एक रीजन है। इसमें सारी चीजें आ गई, antennae, eyes, mouth part, head, legs, claws, thorax, tympanal organ, cerci, सब आ गए हैं, ठीक है। अब हम्म, डिसेंट्रलाइज्ड नर्वस सिस्टम, ठीक है। अब नर्वस सिस्टम क्या होता है, एक अलग ही एक पूरा टॉपिक है, इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे, पर अभी बेसिक देख लेते हैं, ठीक है ना। ये एक तरह का आपका इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन सिस्टम है, ठीक है ना। इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन एक सूचना देने वाला, ठीक है ना, सूचना तंत्र है जिसे बोलते हैं, तंत्रिका तंत्र है, पर ये क्या करता है काम, सूचना का काम करता है, ठीक है ना। जितनी भी बॉडी में एक्टिविटी होती है, जितनी भी इंसेक्ट की बॉडी की जो एक्टिविटीज होती है, ठीक है ना, वो इसको प्रोसेस करता है। कौन? नर्वस सिस्टम प्रोसेस करता है, ठीक है। अब इसकी जो बेसिक यूनिट है वो है नर्व सेल, ठीक है। इसकी जो बेसिक यूनिट है वो क्या है, नर्व सेल्स। अब एक वर्ड आपने देखा होगा कि यहाँ गैंग्लिया लिखे हुए हैं तमाम, mandibular ganglia, maxillary ganglia, labial ganglia, यहाँ पे ब्रेन भी दिया है, ब्रेन के ऊपर सब इसोफेगल गैंग्लिया है, ठीक है। अब ये गैंग्लिया होते क्या है, group of nerve cell, group of nerve cell, group of nerve cell को हम गैंग्लिया बोलते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया कि ये गैंग्लिया होता क्या है, ठीक है। Entomology की जो, अ, टर्मोलॉजी है काफी अजीब व गरीब है, ठीक है, उन्हें हमें एक एक करके समझना है कि होता क्या है, ठीक है। तो ये नर्वस सिस्टम क्या करता है, जितनी भी शरीर में एक्टिविटी होती है, वो चाहे वॉक्स ले लो, उड़ने से ले लो, फीट से ले लो, मेट से ले लो, ओविपोजिट, जितनी भी सारी एक्टिविटी है उनको प्रोसेस कौन करता है, तंत्रिका तंत्र करता है, जिसे बोलते हैं नर्वस सिस्टम करता है। This is a information transmission system, ठीक है, संवेदन, ठीक है। जैसे कि अब देख, जैसे हमें कोई पिंच हो तो हमारा नर्वस सिस्टम कैसे वर्क करता है, जैसे हमें हाथ में किसी ने यहाँ पिंच हुई, ठीक है, तो हमें क्या, हमारा ब्रेन तुरंत एक्टिव हो जाएगा, ठीक है ना, और हमें मालूम पड़ा कि हमारे यहाँ पे पिन चुभ गई, ठीक है। एक नर्वस सिस्टम काम करता है, नर्व सेल्स काम करती है, ठीक है। जैसे कि ब्रेन हो गया, ब्रेन भी तीन भागों में बटा होता है, ठीक है, और ये तमाम तरह के गैंग्लिया है, ठीक है। मीन्स एक तरह का जो नर्व सेल है ये इंफॉर्मेशन का काम करती है, ठीक है। अब नर्वस सेल भी बनी होती है, इसकी एक लंबी कोशिका होती है, एक्सोन होती है, स्टाइपस होती है, डेंड्राइट होती है, इसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे क्योंकि पूरा पूरा एक टॉपिक है, ठीक है। तो ये हो गया। और गैंग्लिया क्या होता है, ये ग्रुप ऑफ नर्व, ठीक है, और इसको न्यूरॉन भी बोलते हैं, ठीक है। ये बेसिक यूनिट है नर्व सेल, ठीक है। तो इसके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे, नर्वस सिस्टम पूरा एक अच्छा सा टॉपिक है, उसके बारे में डीप से पढ़ेंगे होता क्या है। अभी देख लो इसका वर्क क्या है बस जनरली, ठीक है। नर्व सेल होती है, इसकी बेसिक यूनिट होती है, और जो गैंग्लिया होते हैं किससे मिलकर बना होते हैं, ग्रुप ऑफ नर्व सेल, ठीक है। और नर्व सेल की भी जो सेल्स होती हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये भी एक रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है। चलो नेक्स्ट, रेस्पायरेशन। रेस्पायरेशन के लिए ट्रेकिया होते हैं, ठीक है ना। ये लिखा हुआ insect respire by means of thin elastic air tubes known as trachea, ठीक है ना, उनसे क्या बोलते हैं, ट्रेकिया। ये थोड़ा पिक्चर में दिख रहा होगा आपको, थोड़ा वैसे हो गया, दिख नहीं रहा होगा आपको, पर ये ट्रेकिया होते हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होते हैं, रेस्पायरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है ना। तो इसको भी हम अच्छे से पढ़ेंगे बाद में, ठीक है। ये क्या, presence of this trachea allows free supply of oxygen, oxygen ही लेते हैं हमारी तरह, ठीक है ना। तो डायरेक्ट रेस्पायरेशन, ठीक है, ये रेस्पायरेशन सिस्टम भी एक है, ठीक है, इंसेक्ट का, वो भी हम अच्छे से पढ़ेंगे, ट्रेकियल सिस्टम पूरा, ठीक है। अभी आप ये याद रखो, इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा है कि जो इंसेक्ट रेस्पिरेशन के लिए कौन जिम्मेदार है, वो है ट्रेकिया, ठीक है, ओके। देन रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, ठीक है ना, ये अपने आप में एक एक बड़े बड़े टॉपिक है, पर हम जनरली देखते हैं रिप्रोडक्शन क्या है, ये कैसे बोल सकते हैं कि रिप्रोडक्शन से इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, ठीक है। आपने एक बेसिक सुना होगा कि एक नारा देते हैं कि हम दो हमारे दो, ठीक है ना। इंसेक्ट में ऐसा नहीं है, हम दो हमारे हजार, इनका एक मोटिव यही है कि हम दो हमारे हजार, तभी होगी फसल बर्बाद, ठीक है। मतलब इनकी जो रिप्रोडक्शन कैपेसिटी होती है बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है ना, जिससे कि अपनी पॉपुलेशन इंक्रीज करते हैं। मैंने बोला आपको कि ये कैसा, हम दो हमारे हजार, ठीक है ना। मीन्स अगर एक एग्जांपल ले लें हम, तो हम यहाँ एग्जांपल लेते हैं टर्माइट का, टर्माइट का, ठीक है ना, दीमक का। Termite is also known as white ant, सफेद चींटी जिसे बोलते हैं। और ये टर्माइट जो है ये सीरियस पेस्ट ऑफ वीट, एक वीट का सीरियस पेस्ट है, मेजर पेस्ट है कौन सा, टर्माइट, ठीक है, दीमक जिसे बोलते हैं। अब इसकी रिप्रोडक्शन कैपेसिटी हम देखते हैं तो कितना, वन सेकंड वन एग, ठीक है। मीन्स एक सेकंड में ये एग लेइंग कैपेसिटी इतनी खतरनाक होती है, इतनी डेंजरस होती है, इतनी हाई होती है कि एक सेकंड में एक करता है, ठीक है। अब एक सेकंड यस, एक मिनट में कितने होते हैं? 60 सेकंड होते हैं, तो कितने करेगा? 60 एक करेगा। ये एक मिनट की बात है, ठीक है। अब आप देख लीजिए 24 आवर्स का हिसाब लगाओगे तो 3600, ठीक है ना, अप्रोक्स 3000 एग पर डे, ठीक है, सॉरी 30,000 लगभग, 30,000 लगभग, ठीक है, पर डे एग लेइंग कैपेसिटी है इसकी। मतलब इनका रिप्रोडक्शन सिस्टम बहुत ज़्यादा हाई होता है, ठीक है ना, उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है जिससे कि वो अपनी पॉपुलेशन इंक्रीज करती है, ठीक है ना। हनी बी का देख लेते हैं, हनी बी का भी है 300 एग्स, ठीक है ना, पर डे में, ठीक है। तो इसका कितना है? 30,000, ठीक है। हनी बी का लगभग हाँ 300, ठीक है। मीन्स अलग अलग इंसेक्ट में अलग अलग होता है, मतलब कुल मिला के इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है ना। तो ये भी एक फैक्टर है कि जब ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा होंगे ही, जब रिप्रोडक्शन कैपेसिटी इनकी हाई है, एक सेकंड में एक एक दे रहा है, तो फिर 24 घंटे में कितना देगा और 24 घंटे में 1 मंथ कितना देगा। अच्छा, जो बात है इसकी, जो क्वीन, किसी भी इंसेक्ट की फीमेल क्वीन बोल देते हैं और या फिर फीमेल, फीमेल जो इंसेक्ट है उसका जो वर्क होता है, उसका काम क्या होता है? खाना और एग लेइंग करना, बस, ठीक है ना। मीन्स फीडिंग वाला काम होता है और एग लेइंग का काम, ठीक है ना, मीन्स अंडे देना और खाना, ठीक है। और टर्माइट और एक और वर्ड मैंने बोला था, एक और इंसेक्ट मैंने बोला था, हनी बी, ये सोशल इंसेक्ट है, सामाजिक इंसेक्ट, ठीक है ना, हमारी तरह समाज में रहने वाले, हमारी तरह जीने वाले, ठीक है, हमारी तरह काम करने वाले, खाना बनाने वाले, ढूँढने वाले, ठीक है ना। तो ये सोशल इंसेक्ट है। अब एक बात और मैंने, अ, हम्म, कि ये बेनिफिशियल इंसेक्ट है हनी बी, हाँ। All insect are not harmful, सभी इंसेक्ट हानिकारक नहीं होते, because some insect are beneficial like honey bee, silk और सिल्क वर्म और लेक। ये क्या है? Agriculture के बिहाफ में, Agriculture के रिगार्डिंग ये बेनिफिशियल है, लाभदायक है, ठीक है। चलो, और स्पेसिटी ऑफ फूड इसका क्या है ये और देख लेते हैं। मीन्स जो इनकी जो फूड हैबिट है उसमें एक तरह का less competition for food increase their chance of survival and further multiplication, ठीक है ना। एक को स्मॉल फूड मतलब इनको जो फूड की रिक्वायरमेंट है वो लेस रिक्वायरमेंट होती है, ज़्यादा ये खाते नहीं हमारी तरह, हमारी तरह 6-7 रोटी खा जाते हैं, आधा किलो चावल खा जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें भी फूड में भी दो तरह के इंसेक्ट होते हैं, मोनोफेगस होता है एक एक होता है पॉलीफेगस, ठीक है। अब मोनोफेगस और पॉलीफेगस क्या होता है? मोनो मीन्स होता है वन और पॉली मीन्स होता है मोर देन टू, ठीक है। अगर हम बात करें, कुछ इंसेक्ट ऐसे होते हैं जो मोनोफेगस होते हैं, मीन्स एक क्रॉप को ही फीड करते हैं, ठीक है ना, एक तरह की क्रॉप। जैसे मोनोफेगस में हम एग्जांपल ले लेते हैं येलो स्टेम बोरर का। Yellow stem borer is a serious pest of paddy, ठीक है। मोनोफेगस मीन्स ये एक तरह की फसल को नुकसान पहुंचाता है। अब पॉलीफेगस में लोकस्ट ही ले लो, कुछ भी आए इसके सामने खा जाता है, इसको मतलब नहीं है कि गुलाब जामुन खाने में क्या क्या है, सब कुछ खा जाता है, ठीक है ना। कुल मिला के सारा जितने भी रेसिपी है सारी खा जाता है, ठीक है ना। तो वैसे इंसेक्ट को बोलते हैं पहली पॉलीफेगस इंसेक्ट। और मोनोफेगस मीन्स एक तरह की, जैसे yellow stem borer only paddy को फीड करता है, उसके अलावा उसको कुछ पसंद नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। देन उसके बाद है वेरी शॉर्ट लाइफ साइकिल, ठीक है ना। मोस्ट ऑफ इंसेक्ट है very short life cycle, two to four weeks, which help insect to complete more number of generation in a defined period of time, ठीक है ना। लाइफ साइकिल एक एवरेज ह्यूमन की बात करें तो हंड्रेड ईयर होती है। ह्यूमन की हम बात करें तो जो एवरेज लाइफ मान के चलो, मान के चलो क्या होती है हंड्रेड ईयर, ठीक है। और एनिमल की ट्वेंटी ईयर, इसमें केटल आ गए हैं, डॉग आ गया है, केट आ गया है, ठीक है ना, ये एनिमल की होती है। अब इंसेक्ट बिल्कुल इसके अपोजिट होता है, ये तो लॉन्ग लाइफ साइकिल हो गई, हंड्रेड ईयर कम नहीं है, बीस साल भी कम नहीं है। और इसका है चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, ठीक है ना, मतलब टू टू फोर वीक्स एक एवरेज बताया गया। हर इंसेक्ट की अलग लाइफ साइकिल होती है, उसका एक का पीरियड अलग होता है, लार्वा का अलग होता है, ये निम्फ वाला, ये इनकम्प्लीट वाली तो एक का अलग होता है, निम्फ का अलग होता है, एडल्ट का अलग अलग होते हैं कि इसके इतने दिन होते हैं, इसके इतने दिन होते हैं, ठीक है ना। मीन्स शॉर्ट लाइफ साइकिल होती है इसके। कुल मिला के एवरेज बताया गया टू टू फोर वीक्स बताया, इसका एवरेज बताया, ठीक है ना। वैसे मान लो thirty to thirty five days average life cycle मान लो इंसेक्ट की, ठीक है। जैसे कि कोई भी एडल्ट, जैसे मॉस्किटो के एडल्ट देखते हैं, कितनी लाइफ साइकिल है इसकी, थ्री टू फोर डेज, और उसके लिए तो हम ही रिस्पॉन्सिबल हैं। हम रिस्पॉन्सिबल कैसे हैं? जैसे आपको कोई फ्लाइट करता हूँ मच्छर आया, बिन बिन आता हूँ मच्छर आया, हम सो रहे हैं, जग रहे हैं, बैठ रहे हैं, कुछ भी है, तो जैसे ही आया और आपने क्या करा उसको खत्म, लाइफ साइकिल उसकी खत्म, फिनिश, ठीक है। मतलब हम लोग भी जिम्मेदार हैं कहीं ना कहीं, है ना। तो थ्री टू फोर डेज, ठीक है, मीन्स इसकी स्मॉल लाइफ साइकिल होती है, ठीक है ना। ये ज़्यादा नहीं जीते हैं हमारी तरह के हंड्रेड ईयर्स जी गए, ठीक है ना, उसके ऊपर भी जी जाते हैं कुछ लोग, ठीक है। वैसे आजकल इतना ज़्यादा है नहीं, तो कभी जीते हैं आजकल लोग, ठीक है। तो इसकी लाइफ साइकिल क्या होती है, शॉर्ट होती है, है ना।
और सबका टाइम अलग अलग, जैसे एग का अलग होगा, लार्वा का पीरियड अलग होगा, प्यूपा का अलग होगा और एडल्ट का अलग होगा, ठीक है ना। तो ये सब इंसेक्ट में अलग अलग होता है, है ना, ये सेम नहीं होता है, अलग अलग होता है। मीन शॉर्ट लाइफ साइकिल होती है, ज़्यादा दिन जीते नहीं है लोग, ठीक है ना, फिर भी नुकसान बहुत करा जाता है कम जीने में भी, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बिहेवियर, स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये हम सारी चीज़ें पढ़ेंगे। इलाइट्रा, उसके विंग्स का स्ट्रक्चर होता है, इलाइट्रा होता है, टेगमिना होता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, ये बेसिक क्लास थी, ठीक है ना। और हम नेक्स्ट टॉपिक आगे पढ़ेंगे। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा क्लासिफिकेशन ऑफ इंसेक्ट, तो इसको आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो thank you, thanks a lot, cooperate with me.